किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज लॉकडाउन 2.0 का पहला दिन है। मुझे उम्मीद है कि आप अधिकतर घर पर रहते होंगे और सामाजिक दूरी और साफ सफाई का ध्यान रखते होंगे। किसान घर पर बहुत मुश्किल से रुक पाता है, आजकल कटाई का समय है। चलिए बात करते हैं आज सर्दियों की फसल के भाग तीन की। जी हाँ, मैं भी 22 तारीख से अपने फार्म पर नहीं जा सका। मैंने कुछ वीडियो मंगाई है वहाँ से और मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि अब हम कटिंग करेंगे। मेरा जो प्लान है वो है 30 अप्रैल के आसपास अपने बाग पर जाने का, और मैं चाहता हूँ कि तब तक कटिंग की सब तैयारियाँ पूरी कर ली जाए। आपको पता होगा कि मैंने बताया था कि पौधों में इस समय ताव देने का कार्य किया गया है, तो मैं ये दिखाता हूँ कि मैंने अपने खेत पर किस प्रकार कार्य करे और ये कटिंग से पहले की अंतिम तैयारी है। किसान साथियों, आपको पता है बारिश बहुत देर तक हुई थी अब की बार। फरवरी में जब मैंने पानी किया तो ये देखिए खेत में कितनी घास चढ़ाई थी, लगभग दो दो फीट की घास थी। पहला कार्य मैंने ये किया कि मैंने इस घास को कटवाया। इस घास को कटवाने के बाद वहीं पर छोड़ दिया, जो कि खेत में एक मल्चिंग का काम भी करेगी और इससे Compost भी बनेगा। मैं इस पर वेस्ट डिकम्पोजर का छिड़काव करा दूंगा और इससे Compost बनेगा। उसके बाद मैंने दिखाया था कि हमने जो हमारे दो वर्ष के पेड़ हो चुके हैं, जो मेरे ये पाँच फुट की दूरी पर पेड़ हैं आपको दिख रहे हैं, ये दो वर्ष के हो चुके हैं। इन पेड़ों में मैं इस बार सर्दियों की फसल लूँगा, ये मेरी पहली फसल होगी। तो मैंने इनके आसपास सफाई करवाई है और सफाई कराने के बाद जब पूरी लाइन में सफाई हो गई, आप देखिए कि सफाई आपको वहाँ तक करनी है कि जहाँ तक इसकी छत्रक हो, इसकी टहनियाँ जा रही हो। सफाई से मेरा मतलब है कि निराई गुड़ाई करना। जब निराई गुड़ाई कर ली गई तो मैंने फिर इसमें एक बार फावड़ा निकलवाया और फावड़े से प्रत्येक पेड़ के चारों ओर अच्छी तरह थोड़ी खुदाई करवाई। इस खुदाई का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आपकी जो नमी है जड़ों की, वो सब सूख जाती है और पौधा डोरमेंट की अवस्था में आ जाता है, सुसुप्ता अवस्था में आ जाता है। जब पौधे में कोई नमी नहीं मिलेगी तो उसके कल्ले चलने बंद हो जाएंगे और जो कल्ले चलने बंद हो जाएंगे तो पत्तियों को भोजन की मात्रा मिलनी भी बंद हो जाएगी और पत्तियां अपने आप ड्रॉप होनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन किसान साथियों, पौधे छोटे थे और बारिश देर तक हुई थी तो कुछ कल्ले इनमें निकल चुके, जो निकल चुके थे उनमें कुछ कलियां भी आ गई हैं।
जो ये कलियां आई हैं इनको मैंने बताया था तो दो तरीके हैं, एक हाथ से तोड़िए, हाथ से तोड़ना है तो ये क्रिया आपको पंद्रह दिन बाद दोहरानी पड़ेगी, और अगर आपको हाथ से नहीं तोड़ सकते तो पंद्रह परसेंट यूरिया का मैंने स्प्रे बताया था, तो आप पंद्रह परसेंट यूरिया का स्प्रे करिए, उससे सब पत्ते गिर जाएंगे और सब फूल और कलियां सब खत्म हो जाएंगी। किसान साथियों, मैंने जो इसकी प्लानिंग की है वो की है कि मैं तीस अप्रैल या अट्ठाईस, उनतीस, तीस में से किसी भी दिन अगर मुझे परमिशन मिली तो मैं खेत पर जाऊंगा और मैं तीन दिन कम से कम वहां पर रहूंगा और वहां पर अपने पौधों की कटिंग करूंगा। कटिंग करने के बाद मुझे इसमें पानी देना होगा, तो मैं इसमें पानी दूंगा और जितने भी पत्ते हैं सबको मैं गिरा दूंगा और फिर पानी देने के बाद पौधा जाग जाएगा। उसके बाद जब पौधा जाग जाएगा तो पच्चीस दिन बाद इनमें नई कलियां निकलनी शुरू होंगी। कलियों से मेरा मतलब है नए कल्ले निकलने शुरू होंगे और अगले पच्चीस दिन में सब कल्ले निकल चुके होंगे और उसके तीस दिन बाद आपके फूल शुरू हो जाएंगे आने। पहले पच्चीस दिन पानी देने के आपके कल्ले निकलने शुरू होंगे, अगले पच्चीस दिन में आपके कल्ले निकल चुके होंगे और आपके फूल आने शुरू हो जाएंगे और लगभग तीस जून तक या पाँच जुलाई तक आपके पूरे फूल आ जाएंगे। जब फूल शुरू होते हैं खिलने, यानी कली और फूल के बीच का, तो उसमें एक स्प्रे करना होगा आपको, जिससे कि फूल काफ़ी आएंगे और स्वस्थ होंगे। वो स्प्रे क्या होगा ये मैं बताऊंगा कटिंग के समय। तो अगली वीडियो होगी, इसका भाग चार होगा कि amrood ki cutting. ध्यान रहे, कटिंग हमें दो प्रकार की करनी है। एक वे पौधे जो हाई डेंसिटी पे लगे हुए हैं उनमें कटिंग अलग होती है, और जो आपके सामान्य दूरी पर पौधे हैं उनकी कटिंग दूसरी तरीके से होती है, उनमें कटिंग सिर्फ एक बार होती है। तो किसान साथियों, ये था मेरा सर्दियों की फसल का भाग तीन। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए और मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने इस कार्य में व्यस्त होंगे। इसी के साथ खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाई रह-, बनाए रखिए और मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।